सो hey guys xtreme है तो एक और नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है और आज हम लोग खेल रहे हैं minecraft pixelmon फिर से। तो पहले तो आप लोगों का बहुत बहुत शुक्रिया मेरे इस पिक्सेलमॉन की सीरीज को इतना प्यार देने के लिए। और गाइस हमारे कंप्लीट हो चुके हैं 400 सब्सक्राइबर्स। तो जिन जिन लोगों ने भी सब्सक्राइब किया उन्हें दिल से thank you, और जिन्होंने नहीं किया उन्हें भी thank you videos देखने के लिए। लेकिन अगर तुम लोग सब्सक्राइब कर दो तो थोड़ा ज्यादा thank you हो जाएगा, थोड़ा ज्यादा। <laughs> ओके, तो आज के एपिसोड में मुझे बहुत सारे काम करने हैं, लेकिन आज का एपिसोड शुरू करने से पहले मैं कुछ बताना चाहता हूँ। तो मुझे बहुत लोग पूछ रहे थे कि इस minecraft pixelmon के मॉड को डाउनलोड कैसे करते हैं। तो गाइस मैं पहले ही बता दूं कि ये मॉड पॉकेट एडिशन में है कि नहीं मुझे नहीं पता, सीरियसली मुझे नहीं पता ये पॉकेट एडिशन में है कि नहीं। अगर आप लोग पॉकेट एडिशन खेलते हो तो प्लीज एक बार यूट्यूब में चेक कर लेना how to download Pixelmon in pocket edition करके, क्योंकि मुझे नहीं पता वो। और मेरे पास जो ये माइनक्राफ्ट है ये माइनक्राफ्ट जावा का ऑफिशियल वर्जन नहीं है, मैं इसे टी लॉन्चर से खेलता हूँ क्योंकि मेरे पास माइनक्राफ्ट खरीदने के लिए फिलहाल तो पैसे नहीं है। तो अगर आप लोग भी टी लॉन्चर से खेलते हो तो बहुत इजीली ये मॉड पैक डाउनलोड कर सकते हो जैसे मैंने किया है। तो आप लोगों को बस इस आइकन में क्लिक करना है। इसके बाद यहाँ पर बहुत सारे मॉड पैक आप लोगों को दिखाने लगेंगे, उनमें से आपको चूज करना है पिक्सेलमॉन का ये वाला वर्जन। यही वाला मैं खेलता हूँ क्योंकि नए वाले में मुझे थोड़ा बहुत प्रॉब्लम लगता है, एप्रिकॉन नहीं मिलते, पता नहीं क्यों, या मेरे साथ ही ऐसा होता है मुझे नहीं पता। ओके, तो गेम प्ले कंटिन्यू करते हैं। तो मैं कहाँ से शुरू करूँ, पोकेमॉन से शुरू करते हैं। तो ऊपर के चारों पोकेमॉन्स आप लोगों ने देख लिए थे और मैंने कुछ नए पोकेमॉन्स पकड़े हैं जैसे कि ये फुरेट 37 लेवल का, और मैंने ये फुरफ्रो पकड़ा था, पता नहीं इसका नाम कैसे लेते हैं बट छोड़ो। तो पहले मैंने ये 42 लेवल वाला पकड़ा, फिर मैंने इस 56 लेवल वाले को पकड़ा था जो कि अब 60 लेवल का हो चुका है, और इस 42 लेवल वाले को मैंने साइड में रख दिया। और आप लोग फ्रोगाडियर का लेवल देख सकते हो। तो मेरे तीन पोकेमॉन इवॉल्व हो सकते हैं। फ्रोगाडियर जो कि 36 लेवल में होता है, ट्रैंक्विल 32 लेवल में होता है, मैंने उन दोनों के कैंसिल कर दिए एवोल्यूशन ऑन कैमरा करने के लिए। और इलेक्ट्रिक भी होता है शायद 26 लेवल में। तो आज इन तीनों पोकेमॉन का एवोल्यूशन करना है हमें। और हाँ, एक और बात, मैंने जो ये फुरफ्रो पकड़ा था तो इसके ऊपर हम लोग राइड भी कर सकते हैं जो कि बहुत मजेदार है और ये बहुत तेज भी है। अभी तो इसे अंदर लो। ओके, पोकेमॉन्स के अपडेट तो पूरे हुए, अब मैं बाकी सारी चीजें बता देता हूँ। मुझे यहाँ पर 15 बीस्ट बॉल मिले थे, एक विलेजर ने दिया था मुझे। शायद मैंने कोई टास्क कंप्लीट किया था पर मुझे नहीं पता मैंने क्या टास्क कंप्लीट किया था। मैंने सिर्फ विलेजर से बात की और उसने मुझे उठा के दे दिया। और इस स्टोरेज बॉक्स में आप लोग देख सकते हो बहुत सारी चीजें हैं। तो यहाँ से जितनी भी चीजें हैं ये सारी चीजें मुझे रेट से मिली थी। ये शूज को छोड़ के ये शूज मुझे बॉस पोकेमॉन से मिले थे। और ये इसका नाम छोड़ो, इसका नाम तुम लोगों पे छोड़ देते हैं। तो ये जो भी पत्थर है ये मुझे दूसरे डायमेंशन में मिला था। यहाँ पर एक दूसरे डायमेंशन का पोर्टल खुला था तो मैं वहाँ पर देखने गया था सिर्फ। ये मुझे पोकी लूट से मिला। मैं उस डायमेंशन में सिर्फ दो मिनट के लिए था। मैंने ज्यादा एक्सप्लोर करना अच्छा नहीं समझा क्योंकि मुझे ऑन कैमरा एक्सप्लोर करना है। और ये भी मुझे एक बॉस पोकेमॉन से मिला था, शाइनी स्टोन, शायद बॉस पोकेमॉन से ही मिला था। तो इससे शायद हम लोग कोई शाइनी पोकेमॉन को इवॉल्व कर सकते हैं। और ये जो वाटर स्टोन है ये मैंने खरीदा था आठ हजार या नौ हजार कॉइन्स के बदले। एक शॉपकीपर घूम रहा था तो उससे मैंने खरीद लिया। और ये जितने भी सारे कैसेट्स है ये मैं बेच सकता हूँ, पता नहीं ये कैसेट्स है भी कि नहीं, बट मुझे तो वही लग रहे हैं। तो इन्हें हम लोग स्टोर में बेच सकते हैं और बहुत ही अच्छी कीमत मिलते हैं इनके। तो देखो यहाँ पर एक हजार, दो हजार, ये आठ हजार की है, बहुत बढ़िया।
सेल करो इन्हें, सबके सब बेच दो। तो मेरे पास अभी बाईस हजार रुपए हैं। तो मैं सोचा हूँ कि आज इनसे थोड़ी बहुत पोकीबॉल्स खरीद लेता हूँ, क्योंकि पोकीबॉल्स के टकले में हैमर मार के बनाना भाई बहुत बोरिंग है। नेक्स्ट वीडियो में एक मैकेनिज्म बनाएंगे जो ऑटोमेटिक पोकीबॉल्स बनाएगा। एकदम ऑटोमेटिक तो नहीं, बट सेमी ऑटोमेटिक कहना ठीक रहेगा। तो मैंने खरीद लिया आठ पोकीबॉल, सिक्स ग्रेट बॉल और फाइव अल्ट्रा बॉल। और मुझे आज एक रेड भी जीत के दिखाना है आप लोगों को। मैंने ऑफलाइन बहुत सारे जीते हैं और उन्हीं से मुझे सीडी मिली। ये बीस्ट बॉल मुझे बचा के रखना है, ये बहुत ही ओपी लग रहा है, तो ये बहुत काम के हो सकते हैं लेजेंडरी पोकेमॉन्स को पकड़ने के लिए शायद। और यहाँ पर मेरे पास कुछ जेम्स भी है जो कि पोकेमॉन के मूव्स को बूस्ट करता है शायद। तो ये जो फ्लाइंग जेम है ये मैं ट्रैंक्विल पे लगा देता हूँ। और ये चीज भी काम की है शायद, क्योंकि इसमें लिखा है अगर इसे डेन में थ्रो करते हैं तो कोई डायनामिक्स पोकेमॉन स्पॉन होता है शायद, ऐसा ही कुछ होगा। ये भी ट्राई करके देखेंगे। तो गाइस आज का पहला काम कर लेते हैं अपने पोकेमॉन्स को इवॉल्व करना, जिनके लिए मैं यूज करूंगा ये EXP कैंडी, क्योंकि अभी मुझे फाइट नहीं करना। और इन EXP कैंडीज के यूज भी मैं बता दूंगा। तो ये है EXP कैंडी S, ये है M और ये है L। मुझे लगता है ये स्मॉल, मीडियम और लार्ज होगा, या स्मॉल, मॉडरेट और लार्ज होगा। तो ये जो है स्मॉल अमाउंट ऑफ EXP देता है पोकेमॉन्स को, ये मॉडरेट अमाउंट EXP देता है पोकेमॉन्स को, और ये लार्ज अमाउंट। तो S और M मैं ले लेता हूँ, L को रख देते हैं, ये शायद रेयर होगा। अभी निकालते हैं अपने फ्रोगडियर को। तो पहले S वाला EXP कैंडी देके देखते हैं इसे। ओके, इसका 800 एक्सपीरियंस बढ़ा। फिर से देके देखते हैं, फिर से 800 XP, बट इसका लेवल अप नहीं हुआ। तो मुझे ये मॉडरेट वाला यूज करना पड़ेगा। अरे रुक भाई। ओके, इसका लेवल अप हो चुका है गाइस। तो अभी ये इवॉल्व होने वाला है और प्लीज गेम मुझे इस बार देखने देना। ओके, इस बार हम लोग देख पा रहे हैं। तो हमारा फ्रोगडियर चेंज हो रहा है और बहुत ही बड़ा हो रहा है यहाँ पर फ्रोगडियर। तो गाइस फ्रोगडियर बन चुका है यहाँ पर greninja, जो कि बहुत ही कूल लग रहा है सच में यार। फ्रोगडियर जब था मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं था, फ्रोकी फिर भी क्यूट था, बट greninja भाई कतई ओपी लग रहा है। तो इसका नया मूव भी खुला है। इस मूव का पावर 15 है, क्यों? शायद कोई काम का ही मूव होगा। सब्स्टिट्यूट की जगह इसे रख देते हैं। वैसे तो मुझे सब्स्टिट्यूट भी नहीं पता क्या था, कहीं पता चले वो कोई अच्छा मूव था और मैंने उसी को हटा दिया। तो गाइस मैं बहुत ही एक्साइटेड हूँ, फाइनली आ चुका है हमारे पास greninja और हम इस पे राइड भी कर सकते हैं गाइस, बहुत ही बढ़िया। इसके लुक्स का दीवाना हूँ मैं। और ये जो निंजा स्टाइल पोज लेता है भाई, ये देखो ये वाला पोज कतई ओपी है। और ब्लेड भी निकाल रहा है हाथ से। I think फ्रोकी को चूज करना वर्थ इट था। तो greninja तो आ गया हमारे पास। अभी ट्रैंक्विल को करते हैं इवॉल्व। आ जाओ ट्रैंक्विल जी। वो कहाँ गया मेरा? अरे उसे क्या मैंने फिर से greninja पे यूज कर दिया गलती से। अब मुझे इसे बैटल करा के इवॉल्व करना पड़ेगा। तो गाइस मैं एक ट्रिक बताता हूँ, रुको। तो ट्रैंक्विल के साथ मैंने इस फरफ्रो से लड़ना शुरू किया। अब मैं क्या करने वाला हूँ, अब मैं एक अटैक करने वाला हूँ सिंपल सा। और ये नहीं था मेरे ट्रिक में, रुको एक मिनट। तो ट्रैंक्विल के साथ हमने इससे फाइट करना शुरू किया। अब मुझे इसे चेंज करना है फरफ्रो के साथ। तो अब अगर मेरा फरफ्रो जीतता है तो सारे EXP पॉइंट जो है ट्रैंक्विल को मिलेंगे। ओके देखो गाइस, ट्रैंक्विल को मिली EXP और फरफ्रो का भी लेवल अप हो गया, 61 लेवल का हो गया फरफ्रो। और ट्रैंक्विल जो है इवॉल्व हो रहा है गाइस यहाँ पर। तो ट्रैंक्विल वैसे कौन सा पोकेमॉन बनने वाला है मुझे याद नहीं ठीक से।
Your tranquil evolve into Unfezant Unfezant ऐसा ही कुछ होगा इसका प्रोनाउंसिएशन मुझे नहीं पता। और देखते हैं इस पे राइट कर सकते हैं कि नहीं। ओके इस पे राइट कर सकते हैं गाइस हम लोग। अभी मजा आएगा ना वीरू। तो गाइस फाइनली उड़ने की एबिलिटी मिल चुकी है हमें और अभी ट्रैवल करने में बहुत आसानी होने वाले हैं। तो अब मैं खुल के एक्सप्लोर भी कर पाऊंगा आसपास के बायोम्स। और मुझे इवॉल्व करना है इस इलेक्ट्रिक को और इसके बाद मुझे एप्रिकॉन फार्म में भी काम करना है। इस ट्वेंटी नाइन लेवल के कॉर्फिस से लड़वाते हैं। रुको, इलेक्ट्रिक से हमला किया तो इसे चेंज करके फुल फ्रो और एक्सपी पॉइंट्स मिले इलेक्ट्रिक को। इवॉल्व नहीं हुआ। रुको, रात हो रहा है, रात में मुझे इवॉल्व नहीं करना। और गाइस मुझे एक और बात पता चला कि अगर हम लोग सो जाते हैं तो पोकेमॉन्स के हेल्थ रिस्टोर हो जाते हैं। मुझे ये बात पता नहीं थी, मैंने नोटिस ही नहीं किया था। तो गाइस हमारे इलेक्ट्रिक का भी लेवल अप हो चुका है यहाँ पर। ओके, इवॉल्व हो रहा है इलेक्ट्रिक। ये शायद उतना बड़ा नहीं होगा। तो गाइस इलेक्ट्रिक बन चुका है मैनेक्ट्रिक। और यहाँ पर एक शाइनी पोकेमॉन है शायद ये, या बॉस पोकेमॉन है शायद। इससे लड़े क्या? वैसे तो इसका लेवल शायद सौ के करीब होगा। हाँ मुझे पता था। I think मेरे पोकेमॉन्स मरने वाले हैं, बट हाँ मरने वाले हैं। इससे नहीं लड़ते फिलहाल, हम अभी इससे लड़ने के लिए रेडी नहीं है। और हम मुझे देखना था कि मैं मैनेक्ट्रिक पे राइड कर सकता हूँ क्या? हाँ इस पे भी राइड कर सकता हूँ। ओके, फिलहाल के लिए तो मैनेक्ट्रिक को मैं पीसी में ही रख दूंगा। मुझे और भी ज्यादा लेवल के पोकेमॉन्स पकड़ने पड़ेंगे। जियोडूड और मैनेक्ट्रिक को मैं रख दूंगा पीसी में, लेकिन greninja और उनफेजेंट को नहीं रखने वाला। greninja और उनफेजेंट बहुत काम के हैं। ओके, तो पोकेमॉन्स के बारे में तो बहुत कुछ हो चुका। अब चलते हैं काम पे, थोड़ा बहुत काम कर लेते हैं। तो पहला काम कर लेते हैं, अपना एप्रिकॉन फार्म कंप्लीट कर लेते हैं। यहाँ पर मैंने एक फ्रेम बनाया था और यहाँ का थोड़ा सिस्टम है कि आप लोग ऐसे ही फ्रेम नहीं बना सकते, क्योंकि एक चंक में आप लोग सिर्फ 32 एप्रिकॉन ट्रीज प्लेस कर सकते हो। और अगर आप लोगों को चंक नहीं पता तो रुको दिखाता हूँ। तो F3 के साथ G press करने से ये चंक दिखता है। तो मैं अभी इस चंक में खड़ा हूँ, ये जो हिस्सा है इसे चंक कहते हैं। तो ये वाला एक चंक है, ये वाला दूसरा। तो पिक्सलमॉन के इस वर्जन में हम सिर्फ 32 ट्रीज प्लेस कर सकते हैं एक चंक में। और उस हिसाब से मैंने यहाँ पर चार चंक के बीच के जगह को चूज किया है, ताकि इस चंक में 32, यहाँ पर 32, यहाँ पर 32 और यहाँ पर 32 ट्रीज लगा सकूं मैं। और अगर मैं 32 से ज्यादा लगाने जाऊँ तो वो प्लेस नहीं होता। तो पहले इन्हें लगा देते हैं यहाँ पर। तो मैंने हर एप्रिकॉन के कलर के लिए एक लाइन सोचा है, जैसे कि यहाँ पर 16 ब्लू कलर के रहने वाले हैं पहले, फिर व्हाइट, फिर ग्रीन, फिर पिंक, ऐसे करके। और रेड वाला दो है, इसके पीछे कोई रीजन नहीं है, ऐसे ही। तो पहले इन्हें प्लेस करते हैं और ये काफी जल्दी ग्रो होते हैं। और देखो गाइस, कभी कभी प्लेस नहीं होता तो वहाँ पर जंप करके प्लेस करना पड़ता है। ये प्लेस क्यों नहीं हो रहे हैं? मैंने गलत हिसाब लगाया क्या? और गाइस पता नहीं क्यों, लेकिन मेरे प्लानिंग में हमेशा कुछ गड़बड़ होती है। जैसे कि इस चंक में 32 प्लेस हो गए हैं ठीक से, और इस चंक में भी, बट इन दोनों चंक में क्या गड़बड़ है? यहाँ पर एक दो तीन चार प्लेस नहीं हो रहे, और यहाँ पर एक दो तीन चार पाँच छह, छह apricorns प्लेस नहीं हो रहे हैं। यहाँ पर दिखा रहा है there are too many plants here, मतलब मेरा पोपट होना तो तय है। ओ अच्छा गाइस, मैंने यहाँ पर थोड़े बहुत बेरीज लगा के रखे थे इसलिए नहीं हो रहा। तभी तो मैं सोचूं, तभी तो मैं सोचूं लग क्यों नहीं रहा। अभी लगेगा क्या?
हाँ लग रहा है। ओके सारे के सारे प्लेस कर दिए मैंने। और जब सबके सब बड़े हो जाएंगे तब इनके ऊपर चल भी सकेंगे हम लोग, कुछ ऐसे करके। तो गाइस एप्रिकॉन फार्म तो कंप्लीट हो चुका है, बट मुझे इसके साथ कुछ और दिखाना है। पहले तो ये चंक बॉर्डर ऑफ करो। तो मुझे बनाना था ये वालीमेर पेल ऐसे करके कुछ, और इसे पहले बनाते हैं, फिर मैं दिखाऊंगा इससे क्या कर सकते हैं। इसके लिए हमें चाहिए तीन बोन, तीन आयरन और एक water full of bucket. Water full of bucket,
शाबाश बेटा।
मुझे पता है मैं बहुत प्रो हूँ। ओके तो इसे बना लेते हैं, बहुत ही इजी है बनाना। ओके तो मेरा रिकॉर्डिंग बेसिकली ऑफ हो गया था, पता नहीं क्यों, और मैंने इन सारे एप्रिकॉन ट्रीज को ग्रो कर दिए। ओके तो मैं बता रहा था कि वेलमर पेल से क्या होता है। तो वेलमर पेल से हम बेसिकली किसी भी एप्रिकॉन ट्री को एक स्टेज ग्रो कर सकते हैं। तो एग्जाम्पल के लिए मैं यहाँ पर दिखाता हूँ। जैसे कि देखो ये एप्रिकॉन प्लांट बहुत छोटा है, तो अगर हम इसे इस पे यूज करते हैं तो इसका एक स्टेज अप हो जाएगा। बट हम इसे एक प्लांट के लिए एक ही बार यूज कर सकते हैं आज के लिए, तो कल फिर इसे इस प्लांट में यूज किया जा सकता है। हमें सिर्फ रात का इंतजार करना है और सोना पड़ेगा उसके लिए, फिर हम लोग इस प्लांट को फिर से वाटर दे सकेंगे। वैसे ये अपने आप भी ग्रो होता है, बट वेलमर पेल से जल्दी होता है। तो इससे बेसिकली पानी देते हैं ट्रीज को। और यहाँ पर मैंने सारे ट्रीज को ऑलरेडी वाटर दे दिया है। और यहाँ पर बहुत सारे apricorns भी आ चुके हैं, तो इन्हें भी कलेक्ट कर लेते हैं। अभी तो एप्रिकॉन की बिल्कुल भी कमी नहीं होगी। और इस वेलमर पेल को शायद हम लोग बेरीज के लिए भी यूज कर सकते हैं। ये कौन सा पोकेमोन है, रुको इसे पकड़े क्या? ये शायद उसका एवोल्यूशन होगा मड ब्रेक का। इससे फाइट करके देखते हैं, रुको। इसका लेवल है फिफ्टी। ओके तो मुझे फुल फ्लो को लाना पड़ेगा। सिक्सटी वन लेवल का है फुल फ्लो, इसने मार ही दिया फुल फ्लो को। वाटर पल्स करते हैं। अरे मर गया शायद वो। हाँ मर गया भाई। सब्स्टिट्यूट सीख सकते हैं हम लोग। मैंने थोड़ी देर पहले ही तो सब्स्टिट्यूट को बदला। अच्छा इससे greninja अपना कॉपी बनाता है, तो इसे कहीं पर रखना पड़ेगा मुझे। वाटर शूरिकेन को ही हटा देते हैं, उतना बढ़िया नहीं है ये। वैसे मैंने ठीक से देखा नहीं, कहीं पता चले वाटर शूरिकेन भी बहुत बढ़िया था। तो यहाँ पर अगली सुबह हो गई, तो मैं इन प्लांट्स को फिर से वाटर दे सकता हूँ। और देखो जिनमें ये व्हाइट वाला है उनमें मुझे एप्रिकॉन मिल जाएगा, और जिनमें व्हाइट वाला फूल नहीं है उनमें आ जाएगा। तो भर भर के apricorns तो मिल रहे हैं हमें, इन्हें हम लोग बेच भी सकते हैं दुकान में। तो गाइस आज का आखिरी काम कर लेते हैं, एक रेड बैटल कर लेते हैं। ओके यहाँ पर मुझे एक खाली टेन मिल गया, तो इसे थ्रो करते हैं। और ये क्या स्पॉन हुआ, ये क्या बच्चा पोकेमोन है भाई, टू स्टार वाला है। ओके तो फुल फ्लो को लेके स्टार्ट करते हैं। अच्छा एक कैंस है ये, तो इस पे अटैक करो। ये तो मर ही गया, इतनी जल्दी मर गया ये। तो हम लोग इसे पकड़ भी सकते हैं इस एकेंस को। मैं सोच रहा हूँ कौन से पोकेबॉल से पकड़े, नॉर्मल पोकेबॉल ही यूज करते हैं, वैसे भी एकेंस है उतना काम का नहीं है। ओके तो इसे मैंने पकड़ लिया और ये चला गया मेरे पीसी पे। इसका लेवल देखते हैं, लेवल 28 भाई इसे हटाओ यहाँ से। मैंने सोचा अगर वो चीज डेन में फेंके तो कोई अच्छा पोकेमॉन स्पॉन होगा। 28 लेवल का एकेंस स्पॉन हुआ है बताओ। ओके यहाँ पर एक पोर्टल खुला है, रुको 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 मुझे पोर्टल में जाना है। तो गाइस हम लोग यहाँ पर भी सैर करते हैं, जल्दी से चलो बंद ना हो जाए। ओके तो गाइस यहाँ पर आ गए हैं हम लोग दूसरे डायमेंशन में। मैं एक आइलैंड जैसे कहीं पर स्पॉन हुआ हूँ। इतना अंधेरा है कि मुझे कुछ दिखाई नहीं दे रहा, और अगर हम यहाँ से नीचे गिरे तो हम ओवरवर्ल्ड में फिर से चले जाएंगे। तो गाइस मैं सोचा हूँ आज के लिए यहीं तक रखते हैं। इस डायमेंशन का सैर करेंगे हम लोग अगले एपिसोड में। और आज के इस वीडियो के लिए एक लाइक एम रखते हैं, हंड्रेड लाइक शायद काफी होगा, प्लीज कंप्लीट कर देना। तो अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक कर देना, चैनल में नए हो तो सब्सक्राइब कर देना, और मिलते हैं अगले नए वीडियो में।
minecraft pixelmon की। और मैंने ये फुल फ्रो पकड़ा और मैंने ये फुल फ्रो और मैंने ये फुल फ्रो पकड़ा और मैंने ये फुल फ्रो <laughs> भाई क्या क्या नाम है इसका।